हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो दे चैनल आरकेवाइट टेक जोन आज के वीडियो में हम देखेंगे यानि कि PDF फाइल डिजिटल साइन कैसे करें तो चलिए लेट स्टार्ट दे वीडियो सबसे पहले दिखते हैं कि इसमें क्या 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 सॉप्टर और क्या क्या टूल रिक्वाइड है इसे यूज करने के लिए आपके सिस्टम में अडोबी अक्रोबे ट्रेडर डिसी इंस्ट टोकन का पिन अपने साथ में रेडी रखें और सिस्टम में डिसी ट्राइवर या सॉफ्टर इंस्टॉल होने चाहिए तो नेक्स्ट टेप है हाउ टू यूज किसी भी PDF को साइन करने से पहले डिसी यूजबी टोकन को अपने PC या लेट्टॉप के यूजबी पोर्ट में अगर आपने अपने DSC USB टोकन को अपने PC या लेट्टॉप में अगर इंसर्ट कर लिया है तो यहां टास्क बार नोटिफिकेशन एरिया में आप अपने DSC सर्टिफिकट को यहां देख सकते हैं HPY2003 सर्टिफिकेट रजिस्टर इस रेडी अब देखते हैं PDF को डिजिटली साइन करने का प्रोसेस फर्स्ट में कौपी औप में पीडिएफ इस सेफटी के लिए पहुँ जुरूरी है दें ओपन रिक्वार पीडिएफ जिसको साइन करना है इन Adobe Acrobat Rater DC PDF में इस प्लेस पे यहां रिक्वार एरिया में साइन करने के लिए यहां अल टूलस में यहां आप यह optional instruction pop-up आप देख सकते हैं कि कैसे PDF को sign करें, कैसे draw करना है, you can read it and follow the process, यह पुरह process है using the mouse, using your mouse click and drag to draw the area where you would like the signature to appear, once you finish the dragging out the desired area, you will be taken to the next step of the signing process, अब document पे जहां sign करना है, यहां click और drag करते हुए rectangle draw करो, कुछ इस तरह से, अपने PDF के signing area और space के accounting, अब आपके सामने यह digital ID selection box आगा, यहां से अपना required digital ID चूज़ करें, जिस sign को use करना है, और यहां continue पे click करें, और अब यहां sign बटन को click करें, आप चाहो तो document को sign करने के बाद उसे log भी कर सकते हो, उसके लिए आपको यहां check box पे tick करना होगा, लेकिन याद रखें, log करने के बाद इस document को दुबारा modify नहीं किया जा सकता, फिलाल तो हम इसे uncheck रखते हुए, आगे बढ़ते हैं, और इस sign बटन पे click करते हैं, अब आपको save as dialogue box पे, file को किसी और name से save करक और save बटन पे click करें, और finally अपने USB token का pin enter करें, और login बटन पे press करें, so friends आपका PDF file DSC sign के साथ ready है, यह आप देख सकते हैं, digital signature, signature validation status, signature is valid, और यह यहां signature panel, sign and all signatures are valid, so friends आपको यह how to sign a PDF document with DSC, यानि digital signature कसा लगा, comment करें बताईएगा, साथ में यह भी बताईएगा कि next video आप किस topic पे देखना पसंद करेंगे, तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, अगर आपको यह वीडियो अच्छा और informative लगा, तो वीडियो को like करें, और चैनल को subscribe क करें, मिलते किसे next video में, thanks for watching, bye